बोइंग के स्टारलाइनर यान में गड़बड़ी के चलते सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर करीब ढाई महीने से अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन पर फंसे हुए हैं। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा वापसी के लिए स्पेसएक्स के क्रू ड्रैगन का इस्तेमाल करने की योजना बना रही है। यानी उनकी वापसी अगले साल तक होने की संभावना है। चलिए जानते हैं आखिर क्या हुआ है सुनीता विलियम्स के साथ। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आप देख सके।
Two options.
स्पेसएक्स के अंतरिक्ष यान से वापसी का प्लान। अंतरिक्ष मिशन में देरी के लिए बोइंग को कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में अपने अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाने के लिए प्रतिद्वंदी स्पेसएक्स के अंतरिक्ष यान का चयन करना कंपनी के लिए एक झटके की तरह होगा। पिछले कुछ महीनों में कई रिपोर्ट में बताया गया है कि बोइंग कई तकनीकी मुद्दों और देरी से जूझ रहा है, जिसके चलते भारी लागत आई है। इस बीच एक और समस्या अंतरिक्ष यात्रियों के लिए स्पेस सूट को लेकर है। स्टारलाइनर के लिए डिजाइन किए गए space suit SpaceX Crew Dragon के लिए उपयुक्त नहीं है। ऐसे में अगर सुनीता विलियम्स और विल्मोर क्रू ड्रैगन से वापस लौटते हैं तो उन्हें अपने स्पेस सूट को त्यागना पड़ सकता है, जिससे सुरक्षा संबंधी दिक्कतें पैदा हो सकती है। रिपोर्ट बताती है कि क्रू ड्रैगन मिशन के साथ स्पेसएक्स सूट भेजने पर भी विचार कर रहा है। वापसी में लग सकता है लंबा समय। सुनीता विलियम्स और विल्मोर को वापस लाने के लिए अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा स्पेसएक्स के क्रू ड्रैगन मिशन का इस्तेमाल करने की योजना बना रही है। क्रू ड्रैगन मिशन सितंबर 2024 के लिए निर्धारित है। इसके फरवरी 2025 में पृथ्वी पर वापस आने की उम्मीद है। विलियम्स और विल्मोर इस मिशन पर पृथ्वी पर वापस आ सकते हैं। ऐसा होने पर अंतरिक्ष में उनका प्रवास आठ महीने से अधिक हो जाएगा। करीब ढाई महीने से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में फंसी नासा की अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स को स्वास्थ्य संबंधी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। नासा की एस्ट्रोनॉट यात्री सुनीता विलियम्स अपने सहयोगी कमांडर बैरी विल्मोर के साथ जून की शुरुआत में बोइंग के स्टारलाइनर से अंतरिक्ष में गई थी।
दोनों को एक सप्ताह बिताकर धरती पर वापस आना था, लेकिन बोइंग के स्टारलाइनर में खराबी के चलते उनकी वापसी में देरी हो रही है। नासा ने हाल ही में बताया था कि उनकी वापसी में 2025 तक देरी हो सकती है। इस बीच नई रिपोर्ट बताती है कि सुनीता विलियम्स को आईएसएस पर आंखों की समस्या हो रही है। माइक्रोग्रेविटी की वजह से दिक्कत। इस समस्या के पीछे कथित पर माइक्रोग्रेविटी के लंबे समय तक संपर्क में रहने को वजह बताया गया है। सुनीता विलियम्स की समस्या को space flight associated neuro ocular syndrome के रूप में जाना जाता है। यह कथित तौर पर शरीर में द्रव वितरण पर असर डालता है, जिससे दृष्टि संबंधी समस्याएं होती है। इससे दिखाई देना धुंधला हो जाता है और आँख की संरचना भी बदल सकती है। विलियम्स की आंखों के स्वास्थ्य का पता लगाने के लिए उनके रेटिना, कॉर्निया और लेंस का स्कैन किया गया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह के अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर देना। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार वाले के साथ शेयर अवश्य करना। और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताना।